छोटे शाहरुख खान भी देखने को मिल जाएंगे। प्लीज़ इग्नोर कर देना यार ऐसे बच्चों नादानों को। मुझे ये चेनें दिखाई दे रही है, मुझे समझ नहीं आ रहा है इन पे मैं लटक जाऊँ या क्या करूँ या झूला झूल लूँ। Hello friends and welcome back to our channel sound of vlogger and आज आ चुके हैं हम एक नए vlog के साथ एक नई जगह पर जो कि है Humanyun tomb. एंड आप देख सकते हैं लोग लाइन लगा के खड़े हैं टिकट लेने के लिए, लेकिन हम लाइन नहीं लगाएंगे क्योंकि जहाँ से हम लाइन लगाते हैं वहाँ से लाइन शुरू हो जाती है। तो इसीलिए हम यहाँ से टिकट लेंगे, सीधा स्कैन करके अपने दिमाग का इस्तेमाल करेंगे और लाइन नहीं लगाएंगे। दोस्तों टिकट फाइनली हमने ले ली है, अब सीधा चलते हैं अंदर। एंट्री के वक्त तो बेटा वीडियो बना मत लेना, फ़ोन ही ले लेंगे।
अभी तो कुछ भी नहीं है।
तो भाइयों एक बड़े गेट के बाद हमें एक छोटा देखने को मिल गया है। छोटे में घुसते हैं, देखते हैं क्या है अंदर। यार हमें लगा था अंदर आते ही हमें सीधा Humanyun tomb दिखेगा, लेकिन ये तो पता नहीं क्या ही दिख गया है हमें। और चलो देखते हैं यार अंदर से और पास जाके क्या है।
तो दोस्तों यार फाइनली मैं
अंदर जा भी सकते हैं कि नहीं। आ तो चुका हूँ, लेकिन आते ही मुझे ये चेनें दिखाई दे रही है, मुझे समझ नहीं आ रहा है इन पर मैं लटक जाऊँ या क्या करूँ या झूला झूल लूँ। तो इनको इग्नोर करके हम सीधा अब अंदर ही चलते हैं। और अंदर जाते ही मुझे देखने को तीन मकबरे मिलते हैं और इन मकबरों को देखने में इन लोगों को पता नहीं क्या ही मज़ा आ रहा है जो यहाँ से आगे ही नहीं बढ़ रहे हैं। तो हमें क्या, हम तो आगे चलते हैं, आप देख लो आपको देखना है तो। बाकी ये मकबरे मैंने पता किया तो आ, इनको भी नहीं पता था कि किन के मकबरे हैं, बस ये खड़े हुए हैं। यार इससे बाहर निकलते मुझे सामने एक और ऐसा ही महल देखने को मिला। अब मैं वहाँ जाके टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, तो सीधा चलते हैं Humanyun tomb की तरफ। तो दोस्तों रास्ते में आपको ऐसे छोटे छोटे शाहरुख खान भी देखने को मिल जाएंगे, प्लीज़ इग्नोर कर देना यार ऐसे बच्चों नादानों को। तो दोस्तों यार फाइनली काफ़ी घूमने के बाद मुझे बड़ा सा गेट फिर से मिल चुका है और मुझे लगता है कि ये Humanyun tomb का ही गेट होगा। और यार यहाँ पे इस गेट के बारे में भी कुछ लिखा हुआ है, सो आप वीडियो को स्टॉप करके देख लेना एंड सब कुछ यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। आ, ये भी है कुछ, इसको भी देख लो यार एक बारी। और चलते हैं अब हम आगे। ये हवा से ये पेड़ पता नहीं क्यों हिलने लग गए हैं, मुझे एकदम ही घोस्ट वाली वाइब आ रही है। तो यार अब बिना टाइम वेस्ट करे आपके सामने प्रस्तुत है ये Humanyun tomb, जो कि बिल्कुल लगता है ताजमहल के जैसा। सो फाइनली गाइस हमें Humanyun tomb देखने को मिल गया है। आप इसके मज़े लो शांति से। और यहाँ पे फिर से हमें कुछ देखने को मिल गया इन्फॉर्मेशन Humanyun tomb के बारे में, जो आप स्टॉप करके देख लेना। तो दोस्तों यार अब हम फाइनली चढ़ाई चढ़ रहे हैं Humanyun tomb की। जैसा कि ताजमहल में भी ऐसे ही चढ़ना पड़ता है हमें नंगे पैर। यहाँ पे भी हम नंगे पैर तो नहीं, हम यहाँ पे चप्पलों के साथ ही चढ़ रहे हैं। और ये रहा सामने आपके Humanyun tomb.
एंड सच बताऊँ तो बस ये लाल कलर का है और जो ताजमहल है वो सफ़ेद कलर का है, वाइट मार्बल से बना है क्योंकि। एंड जहाँ तक मैंने सुना है इस Humayun tomb में भी ताजमहल के वाइट मार्बल यूज़ हुए हैं, जो आप देख पा रहे हो वाइट वाइट। एंड ताजमहल का जो ऊपर का पार्ट होता है, जैसे इसमें भी आपको ऊपर का पार्ट देखने को मिला है, अभी दिख नहीं रहा है, वो मैं आपको दिखा दूंगा। वो भी आपको जो वाइट कलर का ही बना हुआ है, वाइट मार्बल से। एंड स्पेस तो काफ़ी है गाइस, आराम से यहाँ पे आप रील वील फ़ोटो शोटो सब कुछ करवाओ यार, पूरी जगह ही आपकी है यार।
कुछ कर क्यों नहीं रहा है?
और यहाँ पे सब बहुत अच्छे अच्छे स्पॉट्स हैं फ़ोटो खिंचवाने के, आराम से खिंचवाओ।
Nice idea.
और मुझे एक्सप्लोर करते करते एक ये गुफा टाइप सी मुझे दिखाई दी है जो कि जाली से बंद हो रखी है, लेकिन लोगों को यहाँ भी भी तोड़ फोड़ करने का बहुत ही मन किया और लोगों ने जाली फाड़ दी। और मैं अंदर देख पा रहा हूँ काफ़ी सिक्के भी पड़े हुए हैं, लोगों यहाँ पे विश भी मांग रहे हैं, पता नहीं क्या ही चल रहा है, समझ में नहीं आ रहा है मुझे। बोतल भी फेंक दी है किसी ने, सोचा कि मैं पैसे क्यों वेस्ट करूँ, बीस रुपये की बोतल ही फेंक देता हूँ। यार यहाँ की खास बात मुझे ये लगी कि हमें ताजमहल के अंदर नहीं जाया जा, जाने दिया जाता है, बट यहाँ पे आपको ताजमहल के अंदर नहीं, मतलब Humayun tomb के अंदर जाने दिया जाएगा। और हम आ भी चुके हैं और आप देख सकते हो, भूल भुलैया टाइप्स लग रहा है मुझे, हर जगह से गेट ही गेट है। एंड uh, कुछ ख़ास तो नहीं है अंदर, बट यहाँ पे भी अगर आप uh, देखोगे तो अंदर जाके एक टॉम्ब है, मतलब मकबरा है वो, जैसा आप देख पा रहे हो सामने ही। एंड यहाँ पे बस काफ़ी ज़्यादा गेट वगैरह हैं और कुछ अच्छी कलाकारी करी हुई है, तो फ़ोटो वगैरह आप यहाँ से भी ले सकते हो, काफ़ी अच्छी पिक्चर्स आ जाएंगी आपकी। दोस्तों यार आखिरी में आप यहाँ पे आके थोड़े इस म्यूज़ियम का भी मज़े ले लेना, क्योंकि यहाँ पे आपको कुछ ज़्यादा ही अच्छे से इन्फॉर्मेशन मिलेगी Humayun tomb के बारे में। तो ऐसा आप यहाँ पे एक स्ट्रक्चर भी देख पाओगे Humayun tomb का, जो कि इन्होंने बना रखा है एंड काफ़ी सुंदर लग रहा है यार ये देखने में, सच बताऊँ तो। एंड uh, इसके अलावा यहाँ पे आप uh, काफ़ी पुराने स्टोन्स देखने को मिलेंगे गाइस, तो ज़रूर देखना। एंड हमारी जो यहाँ पे ये vlog है ख़त्म होती है, मिलते हैं नेक्स्ट vlog में, तब तक क्या आप अपना ख्याल रखना। All the best and thank you so much for supporting. Bye bye.